हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci fi study में। आज की इस वीडियो में हम लोग sambahu tribhuj ka kshetrafal कैसे ज्ञात करते हैं, यह आज की वीडियो में बहुत ही आसान तरीके से सीखने वाले हैं। अगर पूरा वीडियो आप देख लेते हैं तो निश्चित ही रूप से आपको sambahu tribhuj ka kshetrafal ज्ञात करना आ जाएगा। इसलिए स्टूडेंट्स वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि समबाहु त्रिभुज होता क्या है। तो एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हों उसे हम लोग समबाहु त्रिभुज कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ए बी सी एक त्रिभुज है जिसकी तीनों भुजाएं बराबर है, यानी सभी भुजाएं 6 सेंटीमीटर हैं। तो ऐसे त्रिभुज को हम लोग समबाहु त्रिभुज कहते हैं। मतलब ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हों, यानी तीनों साइडें, जैसे यह भुजा, यह भुजा, यह भुजा, सभी 6 सेंटीमीटर हैं, तो ऐसे त्रिभुज को हम लोग समबाहु त्रिभुज कहते हैं। अब समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है यह जान लेते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं समबाहु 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 त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है फार्मूला, भुजा का स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर गुणे करड़ी में 3 और बटे में 4। ठीक है, यह आपका फार्मूला होता है। भुजा यानी यह जो उसकी भुजाएं हैं जो कि यहाँ पे 6 सेंटीमीटर है वही भुजा होगी। तो अब यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल निकालेंगे जो कि एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, देखिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर भुजा, भुजा का मान कितना है 6 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे 6 का स्क्वायर गुणे करड़ी में 3 और बटे में 4। ठीक है, अब देखिए जब किसी संख्या का स्क्वायर होता है, यानी यहाँ पे 6 का स्क्वायर हो रहा है, इसका मतलब कि 6 का दो बार गुणा, 6 का स्क्वायर हो रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि 6 का दो बार गुणा किया जा रहा है। तो यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, 6 के स्क्वायर का मतलब कि 6 गुणे 6 और गुणे करड़ी में 3 और बटे में चार। अब यहाँ पे इसको कट कर लेंगे तो देखिए दो के पहाड़ा में चार भी आता है, छह भी आता है, तो दो दूनी चार और दो तिहाई छह। फिर इस दो से यह छह कट हो रहा है तो दो तिहाई छह, यानी अब जो बचेगा उसका गुणा कर लेंगे। तो गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए तीन का तीन में गुणा हो जाएगा तो तीन तिरी के नौ, और यहाँ पे करड़ी में तीन है तो करड़ी में तीन हो जाएगा। अभी भी यह आपका आंसर नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि जब भी हम क्षेत्रफल निकालते हैं तो क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर वर्ग मीटर में होता है। तो यहाँ पे अब कैसे जानेंगे कि वह वर्ग सेंटीमीटर में है कि वर्ग मीटर में? तो देखिए पहले से यहाँ पे किसमें दिया हुआ है, सेंटीमीटर में, यानी यहाँ पे जो मात्रक हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, यह आपका आंसर हो गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक आंसर हो गया। अब यह आंसर तब हुआ यदि आपका मान जो आंसर दिया है वह करड़ी के रूप में दिया है, तब तो यह आंसर आपका हो गया। ठीक है, लेकिन अगर वही मान अगर आपका दशमलव में दिया हुआ हो तब कैसे करेंगे? तो देखिए आपको याद करना है करड़ी में तीन का जो मान होता है, करड़ी में तीन का मान होता है वह होता है एक दशमलव सात तीन दो। तो यहाँ पे करड़ी में तीन का मान रख देंगे, नौ, बीच में कोई चिन्ह नहीं है मतलब गुणा का चिन्ह है। ठीक है, अब वहां पे यहाँ पे एक दशमलव सात तीन दो मान रख देंगे और यहां से गुणा कर लेंगे। अब गुणा करेंगे देखिए क्या हो जाएगा, नौ का दो में गुणा होगा तो नौ दूनी अट्ठारह, एक हासिल, नौ तिरी सत्ताईस और एक अट्ठाईस, दो हासिल, नौ सत्ते तिरसठ और दो पैंसठ, छह हासिल। ठीक है, नौ एकम नौ और छह पंद्रह। ठीक है, और तीन स्थान पे दशमलव लग जाएगा, यानी पंद्रह दशमलव पांच आठ आठ। और यह किसमें होगा, यह भी सेंटीमीटर स्क्वायर में। ठीक है, तो यह दोनों आंसर आपके सही हैं। ठीक है, यदि आपका आंसर दशमलव में दिया हुआ है तब यह होगा, और अगर करड़ी के रूप में दिया हुआ है तो यह होगा। अब आप यह सोचेंगे कि एक दशमलव सात तीन दो कैसे आया, तो आपको याद रखना है करड़ी में तीन का जो मान होता है स्टूडेंट्स वह एक दशमलव सात तीन दो होता है। तो उम्मीद करते हैं कि यह पूरा प्रश्न आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अभी मैं आपको एक प्रश्न देता हूं और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो प्रश्न आपका है यहाँ पे, पी क्यू आर एक समबाहु त्रिभुज है जिसका क्षेत्रफल आपको निकालना है और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हाँ, एक बात का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे यह जो भुजाएं हैं वह मीटर में है तो आपका आंसर जो है मीटर स्क्वायर में होगा। जैसे यहाँ पे सेंटीमीटर में था तो सेंटीमीटर स्क्वायर में हुआ, यहाँ पे मीटर में है तो मीटर स्क्वायर में होगा। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है ताकि हम समझ पाएं कि जो कुछ भी हमने सिखाया वो आप अच्छी तरह समझ पाए हैं या नहीं। तो स्टूडेंट्स देखिए, जो भी वीडियो बनाया जाता है उसके पीछे बहुत मेहनत करनी पड़ती है आप सभी को समझाने के लिए। इसलिए अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें ताकि ऐसे प्रश्नों को हल करने में उनकी भी हेल्प हो सके। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।